तो फैसले की घड़ी नजदीक है, कल विधानसभा चुनाव के लिए मतगणना होनी है और कल साफ हो जाएगा कि राजस्थान की जनता ने किसे चुना है। हालांकि अभी भी नेता अपनी अपनी जीत के दावे करने में जुटे हुए हैं और इसी बीच सवाई माधोपुर से बीजेपी प्रत्याशी किरोड़ी लाल मीणा ने कहा कि राजस्थान में बीजेपी बहुमत से सरकार बनाएगी।
देखो, आपको जानकारी है दो हज़ार अट्ठारह में जो चुनाव हुआ तो जयपुर की घाट की गुणी से लेकर धौलपुर भरतपुर तक मात्र एक सीट आई थी धौलपुर की। और अब मैं खुद उस इलाके से चुनाव लड़ा और 28 सीट में से 20 से 22 सीट भारतीय जनता पार्टी को मिलेंगी, जिसमें करौली है, सवाई माधोपुर है, दौसा है, अलवर का कुछ एरिया है, भरतपुर का कुछ एरिया है। वहाँ छः मंत्री भजन लाल जाटव मैं उस मैं सभा की वो हार रहा है, रमेश मीणा मैंने सभा की वो हार रहा है, अपने परसादी लाल जी हार रहे हैं और ये वो अपने कामा वाली हार रही हैं, सुभाष गर्ग। मतलब जो मैं ये मान के चलता हूँ करीबन 95% मंत्री लुढ़क रहे हैं। और जो टफेस्ट एरिया हुआ करता था, जिसको समीकरण की दृष्टि से, जिसके कारण कांग्रेस का राज आया 2018 में, वो 28 में से 20-22 सीट आ जाएं तो स्थिति स्पष्ट है कि भारतीय जनता पार्टी 120 बल्कि अगर 130 से ऊपर भी पहुंच जाए तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। आप जानते हो हमारा पार्लियामेंट बोर्ड तय करता है, विशेषकर मोदी जी ही तय कर सकते हैं। उन्हीं के चेहरे पर चुनाव राजस्थान में लड़ा गया था। यहाँ कोई आ, हमारे कई कॉम्पिटेंट आदमी है, सात आठ जो बनने लायक है, उसको मोदी जी तय करेंगे, वही मुख्यमंत्री होगा, उनकी अगुवाई में राज चलाएंगे। को बीजेपी की जानकारी नहीं होती, ऐसी बात जो आप बता रहे तो मैं ज़रूर आपको बता देता, लेकिन गहलोत साहब की ज़रूर तैयारी है। उन्होंने बेंगलोर में दो बड़े रिसोर्ट बुक कर लिए और सबको बाड़े में ले जाके बंद करेंगे और तीन तारीख को वैसे ही छोड़ देंगे जैसे पिंजरे में से बंदरों को छोड़ा जाता है, वो सब वहाँ जा जाके हार जाएंगे।